तो चलो देखते हैं, चेक करते हैं इसको। तो हमारा क्या चेक कर देंगे, देखो वन का स्क्वायर कॉमा फाइव का स्क्वायर कॉमा सेवन का स्क्वायर कॉमा सेवेंटी थ्री, ये हमें दिया गया है। अब हमें क्या चेक करना है, d, पहले d निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, A two minus A one से, और फिर से d निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, A three minus A two से, ठीक है। तो a देखो पाँच का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, ठीक, तो पाँच का स्क्वायर कितना हो गया, पचम पच्चीस माइनस एक, इसका मतलब कितना हो गया चौबीस, ट्वेंटी फोर बचा d, d कितना बचा यहाँ पे बेटा ट्वेंटी फोर। और यहाँ देखो सेवन का स्क्वायर कितना हो गया फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर माइनस फाइव का square, forty nine minus twenty four, twenty five, twenty five. अब देखो नौ में से पाँच गए चार बचे, दो में से चार, चौबीस बचे, तो इसका मतलब ये भी d का मान कितना आ गया, चौबीस आ गया। तो चौबीस आ गया, दोनों ही चौबीस आ गए, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर। तो इसका मतलब क्या हो गया, yes this is an AP, yes this is an AP. तो ये AP है, डेफिनेटली AP है। तो जब ये AP है तो इसकी अगली तीन टर्म बता दीजिए। तो देखो सिंपल सी बात है, 73 में क्या कर दो, 24 जोड़ दो, ऐड कर दो, ऐड करो 24 को, तो ये कितना हो गया चार और तीन सात, सात। और यहाँ पे देख के नहीं ध्यान रखना है, ठीक है ना, हमेशा यहाँ मत, यहाँ मत देखना क्योंकि ये एग्जाम में नहीं आएंगे, ये एग्जाम में नहीं आएंगे, आपको इस तरीके से लिख के आना पड़ेगा तभी नंबर मिलेंगे, है ना, तभी नंबर मिलेंगे। तो ये कितना हो गया चार और तीन सात, और ये कितना हो गया नौ, नाइन्टी सेवन हो गया एक। अब नाइन्टी सेवन में फिर से ट्वेंटी फोर को ऐड कर दीजिए, ट्वेंटी फोर को फिर से ऐड करिए नाइन्टी सेवन में, अब क्या होगा देखो सात और चार ग्यारह, सात और चार ग्यारह का एक हासिल लग गया एक, और दस और दो बारह, वन ट्वेंटी वन। अब वन ट्वेंटी वन में फिर से ऐड कर दीजिए प्लस का ट्वेंटी फोर, तो क्या हो जाएगा ये देखो पाँच हो गया पीछे और दो और दो चार हो गया एक, तो हमारे ये तीनों क्या आ गए, ये तीनों हमारे क्या आ गए, नेक्स्ट थ्री टर्म्स आ गए ऑफ एन AP.